सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर थर्टी डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। CLASS6 की worksheet है, विषय गणित है, 21 OCTOBER 2021 की worksheet है। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है प्रायोगिक ज्यामिति, एक कोण का समद्विभाजक, समद्विभाजक। तो क्रियाकलाप देखते हैं। एक कागज पर कोण ए ओ बी खींचिए, बिल्कुल सेम ऐसे ही जैसे यहाँ पर कोण ए ओ बी है, ठीक है। फिर इस कागज़ को इस प्रकार मोड़िए कि मोड़ का निशान ओ से होकर जाए, मतलब बिल्कुल इसके बीचों बीच इसे मोड़ना है, ठीक है। अब क्या होगा, ओ ए और ओ बी परस्पर संपाती हो जाए, मतलब ये ए वाली लाइन, ठीक है, ये बिल्कुल इसके ऊपर आ जाए। तो जब ये इसके ऊपर आ जाएगी बच्चों तो बीच में एक मोड़ बन जाएगा, ठीक है। ओ सी मोड़ का निशान हो जाएगा। ओ सी मोड़ का निशान है जो कागज़ को खोलने पर प्राप्त होगा। इस प्रकार ओ सी कोण, ये जो ओ सी कोण है ये कोण ए ओ बी का समद्विभाजक है, मतलब इसका बिल्कुल बीचों बीच है, जो इसे बीच में से काटता है ये इसको आधा इधर आधा इधर बांटता है, ठीक है। जितना एक कोण इधर है इतना ही एक कोण इधर भी है। तो इसका क्या मतलब हो गया कि कोण ए ओ सी, ठीक है, किसके बराबर है, कोण सी ओ बी के बराबर। समझ में आ गया होगा। अब आगे देखते हैं बच्चों। देखिए चरण वन, समझ लीजिए क्या क्या करना है, कैसे करना है। चरण वन में आपको कोण D A E, D A E, ठीक है, ये क्या करना है, ये आपको खींचना है, खींच लिया। उसके बाद क्या करेंगे, प्रकार में कोई भी दूरी भरकर, चाहे ये दूरी कितनी भी हो, छोटी सी ले लेना वैसे तो, तो प्रकार में कोई दूरी भरकर ए को केंद्र मानकर बी से सी तक चाप खींचिए। मतलब यहाँ, यहाँ तो आपको ए, ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, यहाँ पर आपको प्रकार की नोक रखनी है और उसमें पेंसिल लगाकर ऐसे करके एक चाप खींच देना है, सी और बी बिंदु, ठीक है, बना देना है। इसका नाम रख देना इधर वाले का बी, इधर वाले का सी। इतना काम हो गया। चरण दो देखते हैं। अब क्या करना है, वही है ऊपर वाली पिक्चर, बी को केंद्र मानकर, ये जो केंद्र माना है बी, अब यहाँ प्रकार की नोक रखें और एक पेंसिल से चाप यहाँ लगा दिया, ठीक है। अधिक, आधे से अधिक की दूरी खोलकर प्रकार खोलकर कोण डी ए के अंदर वाले भाग में लगाइए, मतलब डी और ई के बीचों बीच ये कुछ इतनी दूरी ले लीजिए जो आधे में ये चाप आ जाए। अब क्या करना है, अब आपको चरण तीन में प्रकार में भरी उतनी ही दूरी से जितनी आपने यहाँ बी पर प्रकार रखकर और यहाँ लगाई थी ना, उतनी ही आप यहाँ सी पर प्रकार की नोक रखकर एक चाप यहाँ लगा दीजिए। फिर बच्चों इसका एक पॉइंट आ जाएगा, जैसे ये एक चाप हो गया, एक चाप ये हो गया, तो इसका एक ही बिंदु आ गया ना। तो इस बिंदु से होती हुई एक सीधी रेखा प्रकार स्केल की सहायता से, पैमाने की सहायता से आप खींच दीजिए। तो ये क्या हो गया, ए एफ कोण, ये जो ए एफ कोण है ये क्या है, कोण डी ए ई का, डी ए ई का समद्विभाजक हो गया। मतलब ये इसे बराबर दो भागों में बांट रहा है, इतना ही ये इधर है, इतना ही ये इधर है। ठीक है, समझ आ गया होगा। अब हमें क्वेश्चन दिए हुए हैं करने के लिए, हम क्वेश्चन करेंगे। देखिए पहला है कोण, कोण ए बी सी साठ डिग्री बनाइए और उसका समद्विभाजक कीजिए। मतलब देखिए सबसे पहले आपको ये डी लेना है, ठीक है, एक लाइन स्केल से खींचनी है। देखिए ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। एक लाइन खींची आपने यहाँ रखकर, एक ही सबसे पहले स्केल से आपने ये लाइन खींची बी सी, ठीक है, इसका नाम रखा बी, इसका रखा सी। अब इस पर आपको ये देखो ये पॉइंट जो है इस पर आपको प्रकार रखना है, यहाँ पर, यहाँ पर ये जो है बिल्कुल ऐसे प्रकार रखना है, ऐसे करके, ठीक है। अब देखो ये कहाँ पर हो रहा है साठ, साठ की खींचनी है ना, तो देखो यहाँ पर हो रहा है ना साठ, यहाँ पर, तो ऐसे करके ऐसा कोण बन जाएगा, ऐसे बन गया ना कोण साठ डिग्री। तो आप यहाँ पेंसिल से निशान लगा लेना, फिर स्केल से वहाँ लाइन मिला देना। ऐसे ही किया हमने, यहाँ पर क्या किया हमने, यहाँ पर हमने ये साठ डिग्री का कोण बना लिया डी की सहायता से। इसका नाम हमने रख दिया ए, ठीक है, इसका नाम सी हमने ऑलरेडी रखा हुआ है, इसका नाम बी रखा हुआ है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, प्रकार लेंगे बी पर, यहाँ पॉइंट पर आप पेंसिल की क्या रखेंगे, बी पर प्रकार की नोक रखेंगे और पेंसिल की नोक से यहाँ एक चाप बना देंगे, ठीक है। फिर प्रकार को यहाँ क्यू पर रखेंगे और एक चाप यहाँ थोड़ा सा ऊपर लगा दिया हमने। फिर पी पर रखा हमने प्रकार की नोक को, एक चाप यहाँ लगा दिया। अब ये यहाँ पर देखो एक बिंदी आ रही है, यहाँ इससे बिल्कुल मिलाती हुई एक लाइन खींच दी हमने सीधी, किससे, स्केल से, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा समद्विभाजक। अभी अलग अलग बराबर उसमें बढ़ गया, साठ डिग्री का था, अब ये भी तीस डिग्री का हो गया, ये भी तीस डिग्री का हो गया। ऐसे करना है आपको ये क्वेश्चन, ठीक है, ऐसे बना लेना है आपको। इसका नाम आप रख देंगे एफ, ठीक है, इसका नाम हमने एफ रख दिया। तो ये आपको ऐसे बनाना है बच्चों, ठीक है। अब ये तो हो गया था आपका क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू कैसे करना है। तो देखिए कोण पी क्यू आर बराबर 120 डिग्री बनाइए और उसका समद्विभाजक कीजिए। सेम अब ऐसे ही कैसे करेंगे क्वेश्चन नंबर टू में। देखो पहले की स्केल से लाइन खींच देंगे बी आर, ठीक है। अब इस पर यहाँ से प्रकार रखेंगे, यहाँ से, यहाँ से ऐसे 120 कहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यहाँ ये है ना 120, ये रहा, ऐसे करके खींच जाएगी अब। तो ये आपका कौन सा एंगल बन गया, ये रहा 120 का बन गया। आप क्या करेंगे, अब यहाँ प्रकार की नोक रखेंगे और ये एक चाप लगा देंगे ए बी, ठीक है। फिर बी पर प्रकार की नोक रखेंगे, एक चाप ऐसे लगा देंगे, फिर ए पर प्रकार की नोक रखेंगे, एक चाप ऐसे लगा देंगे, फिर इसको मिला देंगे, ठीक है। तो ये क्या बन गया, क्वेश्चन नंबर टू में ये बना देंगे आप, ये आपका सॉल्यूशन हो गया, ये चाप लगाकर ये इसका समद्विभाजक। अब ये है 120 डिग्री का, तो ये दो हिस्सों में बट गया, 60-60 डिग्री हो गया दोनों तरफ। तो ऐसे ही करना है बच्चों आपको। worksheet आपकी कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.